पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल अपने तीन दिनों के जलंधर दौरे के बाद अपने अगले पड़ाव की तरफ रवाना हो गए। मुख्यमंत्री पंजाब सरदार बादल पिछले तीन दिनों से जलंधर के विधानसभा हलका करतारपुर और छावनी में संगत दर्शन कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने पहले दिन छावनी इलाके के उनासी गांव और 10 वार्डों की पंचायतों और पार्षदों की समस्याएं सुनकर उनका मौके पर ही निपटारा किया। इसके अलावा उन्होंने दो दिन करतारपुर इलाके के अधीन आते 107 गांव की पंचायतों की समस्याएं सुनी। उन्होंने पंचायतों को गांव के विकास के लिए करोड़ों रुपए की ग्रांट भी दी। वहीं जलंधर के गांव अठोला में पत्रकारों से बातचीत करते हुए सरदार बादल ने कहा कि कांग्रेस द्वारा अपने उम्मीदवारों की लिस्ट ना जारी करने का कारण पार्टी की अंदरूनी फूट है।